असलाम वालेकुन फ्रेंड मेरा नाम है उमर और आप देख रहे हैं बेग विलॉक्स बेग विलॉक्स में आपको वेलकम करता हूँ I hope you are absolutely fine जिस टॉपिक में आज मैं आपसे discuss करने जा रहा हूँ वो है हम freelancing में fail के हो जाते हैं यह बहुत common question है जो सब freelancer से किया जाता है और यह वो लोग करते हैं जो कि freelancing में fail हो जाते हैं मैं यह नहीं कहता कि वो मेनत नहीं करते लेकिन वो almost चीज़ों को बीच में से skip कर जाते हैं यह सबसे important question है और इस पर तबज़ा देने कि इसलिए मुझे ज़रूरत पेश आई कि इसका जवाब मैं आप तक किसी तरीके से पहुचा हूँ कि हम क्या करें कि जो हम give up ना करें इस बात पर गौर कीज़ेगा कि हम क्या करें कि हम give up नहीं give up करते हैं तो इसका मतलब failure सामने है fail हो गया हूँ nothing तो सबसे पहले कि freelancing में जब हम enter होते हैं तो हम एक aim लेके enter हों जब हम एक aim लेके enter होंगे जब हमारे पास goals होंगे हमारे कि हमने वो achieve करने ही करने हैं life को manage करके अगर इस चीज़ की तरफ आया जाए और सबसे पहले इसको part time बना के ही चला जाए फिर ये बाब में full time में convert होती है तो अपनी दूसरी चीज़ों को manage करके इसको manage किया जाए तो हम हमारे पास अलग सा एक activity आ जाती है एक activity produce हो जाती है ये चीज तो हम इसे एक activity की तरफ पे रखे हैं और हमने इस पे कुछ करना ही करना है तो फिर हम इस पे काम्याब होकर ही निकलते है जिसका तो ये mind है लेकिन जिसका ये mind नहीं है और वो सिर्फ यहां पे एक चीज़ के लिए है कि मुझे यहां पे सिर्फ पैसा ही कमाना है पैसा कमाना मेरी बात को गार से सुनें कि पैसा जो कमाना है वो सबका ही एक default goal है कुछ देर के लिए उसे भूल जाएं, कुछ देर के लिए उसे जहन में निकाल दें और कुछ देर के लिए अपने passion को जहन में रखें, कि हमारा passion है कि हमने यहां से earning करनी है, हमने यहां पर एक personality develop करनी है profile develop करनी है, हमने यहां पर आगे जाना है कुछ लम्हें के लिए भूल जाएगे यहां से earning होती है बस यह रखें कि हमारी यहां पर एक profile build up होगी हमारा यहां पर एक image create होगा बस उस चीज़ को जहन में रखके यहां पर काम करना शुरू करते है पैसा तो earning तो automatically generate होनी होनी है वो होनी होनी है, वो project करना है तो पैसे मिलने ही मिलने है पैसे कहीं नहीं जाते है लेकिन जो चीज़ें दिमाग में रखे हैं वो जो मैं समझा रहा हूँ वो यहीं है उसके बाद जो चीज़ होती है कि हम जो होते हैं वो बड़े ही जो हम nature wise में बात कर रहा हूँ कि emotions में रहकर जीते है Emotional Emotions को यहाँ पे control करना बड़ा ही एहम है और Emotions को यहाँ पे control करना यह है कि हर project को आपने ऐसा नहीं समझ लेना कि हर project पे ही मैं काम कर सकता हूँ यह हर project को ही पकड़ सकता हूँ यह मैं initial phase की बात कर रहा हूँ जो लोग इस चीज़ को जानते हैं वो इन चीज़ों को समझते हैं लेकिन मैं initial लोग इस बात कर रहा हूँ कि जो कि अभी 10th standard के हैं 11th standard में हैं जो कि इन चीज़ों को नहीं पता लेकि इन चीज़ों को यह पता होना चाहिए कि emotional जो चीज़ें होती है हमें इसके अंदर काम नहीं आती हर प्रोजेक्ट हम नहीं कर सकते हैं हम अपने skill wise ही लेकर चलते हैं अपने आपको इसके अंदर तो इस हवाले से अपने आपको आपने रखना है कि हम ज़्यादा emotional नाव हर प्रोजेक्ट के साथ कि कि क्लाइन की क्यूरी भी आईए कि आप कर सकते हो तो हमें कर सकता हूं या आपकी profile पर negative impact डालेगी आप वो प्रोजेक्ट आपको मिल तो जाएगा या वो अवार्ट तो हो जाएगा प्रोजेक्ट लेकिन आप वो कर नहीं पाओगी तो negative feedback आएगा dispute में चला जाएगा बाज वकाद तो लोगों को शूरू में समझ नहीं आती कि negative हो जाता है balance तो फिर आपको वो उल्टा आपके उपर आ जाता है अलागे आपने उसे pay भी नहीं किया होता है refund भी हो जाता है उसे और negative भी आपका balance भी हो जाता है तो अगले आप किसी job करते हो successful होती है तो उसमें से वो आपका cut भी जाता है तो यह जीज़े बड़ी दिहान में रखनी है हमने कि हमने अपने emotions को control करने है उसके बाद जो failure की बड़ी वज़ा होती है आपकी वो होता है lack of awareness lack of awareness से मुझाद है कि trend trend बड़े यहाँ पर matter करते है अब trend के भी जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो यह है कि फर्स करें आप local काम करते है और local में जो designing की processment है वो freelancing में आगे बलकुल feel हो जाती है local आप जितने भी देखेंगे कि press में जो designer बैठेंगे है वो किस तरीके से काम करते है copy paste work हो रहा है वहां से उठाया वहां से उठाया वहां से उठाया यहां होता यहां पर भी आपको elements के साथ खेलना पड़ता है लेकिन आप full of creativity के साथ खेल रहे होते हैं ना कि आप copycat बने होते हो simply सी बात मैं कर रहा हूँ तो वहाँ पर यह चल रहा होता है कि आप की जो चीज़ें होती है वो उठाई net से आप copy paste कर रहे होते हो यहाँ पर आप आप इसलिए कर रहे होते हैं अगर यहाँ पर भी आप वही चीज़ इंक्रूट करोगे तो client आपकी report कर देगा अगर आप ऐसा कुछ करोगे फर्स करो आपने logo में ऐसा कुछ कर दिया और आपने copy करके internet से copy करके उसे logo दे दिया आपकी report हो जाएगी जब आपकी report हो जाएगी ता आपकी profile deactivate हो जाएगी या तो account hold पर चला जाएगा तो profile deactivate हो जाएगी दो काम होगी तो आपने ऐसी चीज़ें नहीं करनी जिसकी वैसे आपको failure आएए आपके सामने और आप फिर जो एक होतान है कि blame गें कि दे रहे हो कि यार यह तो ऐसे हिए है है यह तो play for me ऐसे ही है बिल्कूल नहीं होता बहुत से लोंगी बाते सुनी है कि नहीं होता ऐसा नहीं हो रहा वैसा नहीं हो रहा इस पे grow नहीं कर पाते grow हर कोई कर जाता लिकिन एक thought एक गोल अपने आपके सामने रखना पड़ता है आपको तभी आप इसके अंदर जाके कामयाब होते हो otherwise इसके अंदर कोई जिनका चराग नहीं होता कि रातों रात आपको कामयाबी दिल आदेगा ऐसा कुछ नहीं होता रातों की मेनत होती है इसके उपर जो आपको सर्फ करना पड़ता है टाइम और आपको अपनी परफाइल यहां पर डिवेलप करने पड़ती है और फिर जाके आप यहां पर स्टैंड रोपाते हो और ग्रोग करते हो आइस्ता आइस्ता ग्रोग करके ऐसा लेवल अचीव कर लेते हो कि आपको वहां से continuously जो है work होना मिलना शुरू हो जाता है तो failure की जो ये वजाएं है ये मैं मेरे लिहाज से जो है ये मैं बहुत इन चीज़ों को important समझता हूँ कि अगर ये चीज़ें आप लोग कर रहे हो तो failure आएंगे सामने अगर आप inferior से कुछ सीखते हो आप experience ही कर रहे हैं चीज़ों के साथ और कुछ सीखते हो तो कुछ बुरा ही नहीं है इसके अंदर क्या आपका को टाइम वेस्ट हो रहा है अगर आप समझो आप टाइम वेस्ट ही करके कुछ सीख रहे हो तो ये आपके लिए कोई बुरी चीज़ नहीं है आप कुछ ना कुछ इसके अंदर learn कर जाओगे और कुछ ना कुछ करके इसके अंदर कामयाब हो जाओगे तो उमीद करता हूँ आपको मेरे ये वीडियो पसंद आई होगी ये बातें बहुत important मैंने आपसे की इन बातों को बहुत जहीं में रखिएगा जो मैंने इलफाज अपने use की हैं यहाँ पर इनको बहुत गौर से सुनें आप और कि मैंने आपसे का ये बातें बड़ी ये बातें मैंने किसी से नेने की वी ही ये बाते इस तरीके से ये बहुत माइनर बाते हैं जो इन चीज़ों को बड़ी फोकस रखती है इनके उपर कि अगर आप ये चीज़ें नहीं करेंगे तो आप इस फिल्ड में कामयाब नहीं है और आपको इन चीज़ों का ख्याल रखने और ये ही चीज़ें आपको आगले की जा सकते हैं आपको मेरे से कोई सवाल पूछना हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अलावफेस